जय हिंद दोस्तों, Career Action Center में आपका स्वागत है। तो आज हम सोशल साइंस का वायरल क्वेश्चन पढ़ेंगे। वायरल क्वेश्चन बोले तो 2024 में आने वाला क्वेश्चन। तो आप लोग वीडियो को कंटिन्यू कीजिएगा। यदि आप लोग को वीडियो पसंद आए तो वीडियो को आप लोग लाइक जरूर कीजिएगा। तो आपका पहला क्वेश्चन है कि वियना कांग्रेस के द्वारा फ्रांस में किस शासक वंश की पुनः स्थापना की गई थी, बताइए आप लोग। तो आपका पहला ऑप्शन है हर्बस्वर्ग, आलिया, ऑप्शन सी उर्बो, ऑप्शन डी जार शाही। तो आपका आंसर होगा Bourbon, option number C, option number C होगा। ठीक है जी। चलिए अगला क्वेश्चन है आप लोग का, आपका अगला क्वेश्चन दिख रहा होगा आपका स्क्रीन पे कि एक्ट ऑफ यूनियन किस वर्ष पारित हुआ। एक्ट ऑफ यूनियन किस वर्ष पारित हुआ बताइए आप लोग। तो आपका पहला ऑप्शन है 1688 ईस्वी में, ऑप्शन बी सोलह सत्रह सौ सात ईस्वी में, ऑप्शन सी 1788 ईस्वी में, ऑप्शन डी 1807 ईस्वी में। तो आपका आंसर होगा सोलह सौ सॉरी सत्रह सौ सात ईस्वी में, सत्रह सौ सात ईस्वी में, option number B, option number B होगा। ठीक है, यदि आप लोग ये वाला पीडीएफ चाहते हैं तो हमारा टेलीग्राम चैनल को आप लोग जाकर जरूर ज्वाइन हो जाइएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है आप लोग का, रूस में कृषक दास प्रथा का अंत कब हुआ? रूस में कृषक दास प्रथा का अंत कब हुआ बताइए आप लोग। तो आपका पहला ऑप्शन है 1861 ईस्वी में, ऑप्शन बी अठारह सौ बासठ ईस्वी में, ऑप्शन सी अठारह सौ तिरसठ ईस्वी में, ऑप्शन डी अठारह सौ चौसठ ईस्वी में। तो आपका सही आंसर देखा जाए तो आप लोग बोलिएगा 1861 ईस्वी, 1861 ईस्वी। ठीक है, चलिए आपका अगला क्वेश्चन शुरू होता है। चलिए आपका अगला क्वेश्चन है कि हिंद चीन में बसने वाले फ्रांसीसी कहे जाते थे। हिंद चीन में बसने वाले फ्रांसीसी कहे जाते थे। तो आपका पहला ऑप्शन है फ्रांसीसी, ऑप्शन सी शासक वर्ग, option C colon, option D general. तो आपका आंसर देखा जाए तो आप लोग बोलिएगा कोलोन, ऑप्शन नंबर सी। ये देखिए काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो आप लोग ध्यान रखिएगा, ऐसा नहीं ये क्वेश्चन नहीं आता है, आप लोग ये क्वेश्चन को नजरअंदाज नहीं कीजिएगा, ये क्वेश्चन आएगा ही आएगा। यदि आप लोग यही सब क्वेश्चन को आप लोग नजरअंदाज कीजिएगा तो आप लोग रिजल्ट जब आएगा तो आप लोग से मुंह से एक ही आवाज निकलेगा, हे प्रभु हे राम ये क्या हो गया। तो आप लोग ये कहानी से आप लोग बचना चाहते हैं तो अभी से अब बहुत कम समय बचा, आप लोग पढ़ाई में कंटिन्यू कीजिए। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है आप लोग को, ब्रह्मा समाज की स्थापना किसने की? ब्रह्मा समाज की स्थापना किसने की? तो आपका पहला ऑप्शन है Raja Ram Mohan Roy, option B Dayanand Saraswati, option C Vivekananda, option D इनमें से कोई नहीं। तो आपका आंसर होगा Raja Ram Mohan Roy, Raja Ram Mohan Roy, option A, option A होगा। ठीक है, राजा राम मोहन राय। चलिए आपका अगला क्वेश्चन है कि सेफ्टी लैंप का आविष्कार किसने किया? ये देखिए काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो आप लोग ध्यान रखिएगा। तो आपका पहला ऑप्शन है जेम्स हग हग्रीवज, जॉन के Crompton, Humphry Davy. तो आपका आंसर होगा Humphry Davy, option D, option D होगा हम्फ्री डेवी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आप लोग का, मुंबई में सर्वप्रथम सूती कपड़ों के मिलों की स्थापना कब हुई? देखिए ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप लोग ध्यान रखिएगा। तो आपका पहला ऑप्शन है अठारह सौ इक्यावन ईस्वी, अठारह सौ पचासी ईस्वी, उन्नीस सौ सात ईस्वी, उन्नीस सौ चौदह ईस्वी। तो आपका सही आंसर देखा जाए तो आप लोग बोलिएगा अठारह सौ इक्यावन ईस्वी, अठारह सौ इक्यावन ईस्वी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आप लोग का कि वाष्प चलित रेल इंजन किसने बनाया? वाष्प चलित रेल इंजन किसने बनाया? ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप लोग ध्यान रखिएगा। तो आपका पहला ऑप्शन है Thomas Newcomen, James Watt, George Stephenson, Robert Fulton. तो आपका आंसर होगा Thomas Newcomen, Thomas Newcomen, option A, Thomas Newcomen, ठीक है। अगला, औद्योगिक क्रांति सर्वप्रथम किस देश में हुई? औद्योगिक क्रांति सर्वप्रथम किस देश में हुई बताइए आप लोग। तो आपका पहला ऑप्शन है इंग्लैंड, फ्रांस, रूस, इटली, सॉरी जर्मनी। तो आपका सही आंसर होगा England, option A, option A होगा, ठीक है, ऑप्शन ए। चलिए आपका अगला क्वेश्चन शुरू होता है, कौन सा सामाजिक वर्ग बुद्धिजीवी वर्ग के रूप में उभर कर आया? बताइए आप लोग। तो आपका पहला ऑप्शन है मध्यम वर्ग, ऑप्शन बी पूंजीपति वर्ग, ऑप्शन सी कृषक वर्ग, ऑप्शन डी सभी वर्ग। तो बताइए आप लोग। तो आप लोग बोलिएगा मध्यम वर्ग, मध्यम वर्ग, ठीक है, ऑप्शन डी। तो बताइए आप लोग अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए हैं, आप लोग कितना गलत किए हैं बताइए आप लोग। तो आप लोग बोल रहे होंगे हाँ ये तो गलत किए हैं, तो आप लोग लाइक जरूर कीजिएगा वीडियो, आप लोग पहले लाइक कीजिए, हम जब तक यहाँ पे आपका वेट करते हैं, ठीक है, आप लोग लाइक कीजिए। हाँ हमें उम्मीद है कि आप लोग लाइक कर चुके होंगे। तो वहाँ पे आप लोग को सब्सक्राइब वाला बटन भी दिख रहा होगा, जी हाँ दिख रहा होगा, तो आप लोग जरूर वहाँ पर भी क्लिक कर दीजिए, ठीक है, वहाँ पे आप लोग क्लिक कीजिए और हमारे परिवार में आकर ज्वाइन हो जाइए। और आप लोग से हमें उम्मीद है कि आप लोग हमारे परिवार में ज्वाइन हो गए होंगे। तो चलिए आप लोग हमारा फैमिली मेंबर बन गए। तो आपका अगला क्वेश्चन है कि गार्डन सिटी की अवधारणा किसने विकसित की थी? बताइए आप लोग, गार्डन सिटी की अवधारणा किसने विकसित की थी? तो आपका पहला ऑप्शन है एबनेजर हावर्ड, विलियम, नेपोलियन द्वितीय, हॉसमन। तो आपका आंसर होगा Ebenezer Howard, Ebenezer Howard, option A, option A होगा, ठीक है। चलिए आपका अगला क्वेश्चन है कि मगध साम्राज्य की प्राचीनतम राजधानी कहाँ स्थित थी? बोलिए आप लोग, मगध साम्राज्य की प्राचीनतम राजधानी कहाँ स्थित थी?
तो आपका पहला ऑप्शन है गया में, राजगृह में, वैशाली में, चंपा में। तो आपका सही आंसर होगा राजगृह में, राजगृह में, ऑप्शन बी, ऑप्शन बी होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि पटना में गोलघर किस उद्देश्य से बनाया गया था? अभी आप लोग को गाना एक तो प्रमोद प्रेमी सुने होंगे, जो भी वो नहीं सुने होंगे तो बहुत अच्छा, और सुने होंगे तो बहुत खराब, ठीक है। तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा आप लोग अच्छा में हैं या खराब में हैं। देखिए हमें वो म-, म-, मतलब नहीं है कि आप लोग गाना जाकर सुनिए, सिर्फ आप लोग को सुने होंगे तो बहुत खराब और नहीं सुने होंगे तो बहुत अच्छा। तो आप लोग क्यों रखे बनाया गया था गोलघर? तो अनाज रखने के लिए। क्यों? अनाज रखने के लिए, ठीक है, अनाज रखने के लिए, जो कि कहाँ है? तो पटना में, ठीक है। गिरमिटिया मजदूर बिहार के किस क्षेत्र में, किस क्षेत्र से भेजे जाते थे? बताइए आप लोग, गिरमिटिया मजदूर बिहार के किस क्षेत्र से भेजे जाते थे? तो आपका पहला ऑप्शन है पूर्वी क्षेत्र, पश्चिमी क्षेत्र, उत्तरी क्षेत्र, दक्षिणी क्षेत्र। तो आपका आंसर होगा पश्चिमी क्षेत्र, option V, option V. B for क्या होता है आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा, हमें उम्मीद है कि आप लोग बताइएगा। V S Naipaul, V S Naipaul कौन थे बताइए आप लोग। तो नोबेल पुरस्कार विजेता, व्यापारी, इंजीनियर, मजदूरी, मजदूर नेता। तो आपका आंसर होगा पुरस्कार, नोबेल पुरस्कार विजेता, नोबेल पुरस्कार विजेता, ठीक है जी। अगला क्वेश्चन है आप लोग का, महात्मा गांधी ने किस पत्र का संपादन किया? महात्मा गांधी ने किस पत्र का संपादन किया बताइए आप लोग। तो आपका आंसर होगा कॉमनवेल्थ, यंग इंडिया, बंगाली, बिहारी। तो आपका आंसर होगा young India, option V, option V, ठीक है। विश्व की प्रथम पेपर मिल की स्थापना हुई थी। देखिए ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग ये क्वेश्चन को नजरअंदाज नहीं कर सकते हैं। यदि आप लोग को नजर हटी दुर्घटना घटी, आप लोग ध्यान रखिएगा। तो आपका पहला ऑप्शन है जर्मनी में, फ्रांस में, चीन में, इंग्लैंड में। तो आपका आंसर होगा इंग्ल-, सॉरी जर्मनी में। क्या होगा? जर्मनी में, ठीक है जी। अगला क्वेश्चन है, हिंद स्वराज पुस्तक के लेखक कौन थे? हिंद स्वराज पुस्तक के लेखक कौन थे बताइए आप लोग जी। तो महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस, रविंद्रनाथ टैगोर। तो आपका आंसर होगा महात्मा गांधी, ऑप्शन ए। छापाखाना का आविष्कार किसने किया? छापाखाना का आविष्कार किसने किया? तो आपका आंसर होगा गुटेनबर्ग, कैक्सा-, कैक्सटन, ओ एम ओ ह्यूम, इनमें से कोई नहीं। तो आपका आंसर होगा ए, गुटेनबर्ग, ऑप्शन ए।
चलिए अगला क्वेश्चन है आप लोग का, भारतीय द्वारा प्रकाशित प्रथम समाचार पत्र था, बताइए आप लोग। तो आपका पहला ऑप्शन है कि Bangla gazette, Bengal gazette, pioneer, Amrit Bazar Patrika, Sulabh Samachar. तो आपका आंसर होगा Bengal gazette, Bengal gazette, option A. चलिए मार्टिन लूथर कौन थे? मार्टिन लूथर कौन थे बताइए आप लोग। तो आपका आंसर होगा धर्म सुधारक, ऑप्शन डी, ऑप्शन डी, ठीक है, धर्म सुधारक। चलिए अगला क्वेश्चन है, काली मृदा का दूसरा नाम क्या है? काली मृदा का दूसरा नाम क्या है? काली मृदा का दूसरा नाम क्या है बताइए आप लोग। तो आपका आंसर होगा रेगुर, ऑप्शन बी, ऑप्शन बी रेगुर मृदा। चलिए अगला क्वेश्चन है, बिहार में कितने प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र में वन का फैलाव है बताइए आप लोग। तो आपका पहला ऑप्शन सात पॉइंट वन, उन्नीस point five, five point five, ten point five. तो आपका आंसर होगा सेवन पॉइंट वन, ऑप्शन ए। चलिए भारत के किस राज्य में वन का सबसे अधिक विस्तार है? तो पहला ऑप्शन है केरल, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश। तो आप बोलिएगा मध्य प्रदेश। आयुर्वेद का जनक किन्हें कहा जाता है? देखिए आप लोग ध्यान से रखिएगा, पतंजलि बाबा नहीं मारिएगा, ऐसा नहीं रामदेव बाबा। तो रामदेव बाबा जाकर आप लोग चाट लीजिएगा च्यवनप्राश। तो आप लोग ध्यान रखिएगा चरक होता है, ठीक है, ऑप्शन बी ध्यान रखिएगा। आप लोग बहुत सारे वहाँ पे हमारे भाई बहन कंफ्यूज करते हैं, ठीक है, पतंजलि रामदेव बाबा ये नहीं होता है, चरक मारिएगा, ठीक है जी, चरक। भारत का राष्ट्रीय पक्षी कौन है आप लोग बताइए कमेंट बॉक्स में, हम ये वाला नहीं बताएंगे। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन व्यावसायिक फसल नहीं है बताइए आप लोग। तो आप लोग बोलिएगा कि गेहूं, ऑप्शन डी, ऑप्शन डी, ठीक है जी। अगला क्वेश्चन है, सेलम किस राज्य में स्थित है? सेलम किस राज्य में स्थित है बताइए आप लोग जी। सेलम किस राज्य में स्थित है? तो आप लोग बोलेगा तमिलनाडु। कहाँ है? तमिलनाडु। चलिए भारत में सबसे ऊंची सड़क कहाँ मिलती है बताइए, ये बताइए आप लोग क्वेश्चन। तो आप लोग बोलिएगा Leh, option C, option C. चलिए अगला क्वेश्चन है, भारत का सर्वाधिक विदेशी व्यापार किस मार्ग द्वारा होता है बताइए आप लोग। तो आप लोग बोलिएगा समुद्री मार्ग। क्या बोलिएगा? समुद्री मार्ग। पायराइट खनिज है, पायराइट खनिज है, पायराइट खनिज है। तो अधात्विक, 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 ठीक है जी। चलिए अभी तक आप लोग चैनल को लगता है सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप लोग सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है, नहीं तो आप लोग को रात में सपना आकर सब्सक्राइब करना पड़ेगा, सपना में आइए हम आ जाएंगे, ठीक है। आप लोग ध्यान रखिए, जाकर सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। तो आप लोग सब्सक्राइब कर लिए होंगे, नहीं तो आप लोग सपना में बहुत ज़्यादा डराइएगा। तो चलिए खाद कारखाना कहाँ स्थित है? तो आप बोलेगा बरौनी। कहाँ? तो बरौनी। कहाँ? तो बरौनी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है जी, बिहार में महिला की कौन सी श्रेणी मिलती है बताइए आप लोग, कौन सी श्रेणी मिलती है? तो आप बोलिएगा Shivalik, Shivalik, option D, option D. कृषि, कृषि कार्य में महिलाओं की भागीदारी है बताइए आप लोग। तो आप बोलिएगा चालीस प्रतिशत, लेकिन अब बहुत ज़्यादा पुरुष लोग जो कोढ़ी हो गए हैं, आप लोग ऐसा नहीं कीजिएगा, चालीस परसेंटेज ही अपना वाइफ को काम करने के लिए बोलिएगा, और जो हमारे वाहन है वो चालीस परसेंटेज ही काम कीजिएगा खेती में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा में निर्वाचन हेतु कुल सीटों की संख्या है, बताइए आप लोग। तो आपका बोलिएगा पाँच चार तीन, पाँच चार तीन, तीन चार पाँच, ट्रिक है तीन चार पाँच। अगला क्वेश्चन है, आधुनिक युग में प्रत्यक्ष लोकतंत्र कहाँ है? तो आप बोलेगा स्विट्जरलैंड। कहाँ? स्विट्जरलैंड। सांप्रदायिक राजनीति आधारित होती है, बताइए आप लोग। तो आप बोलेगा धर्म पर, ऑप्शन ए। ऑप्शन बी, ग्राम कचहरी का प्रधान कौन होता है? ग्राम कचहरी का प्रधान कौन होता है, बताइए आप लोग। तो आप बोलिएगा सरपंच, ऑप्शन बी, ठीक है। सूचना के अधिकार आंदोलन शुरुआत कहाँ से हुई, बताइए आप लोग, हम नहीं बताएंगे ये क्वेश्चन। तो आप लोग बोलिएगा राजस्थान होता है सर, राजस्थान होता है सर। देखिए सर नहीं बोलिए, सर नहीं बोलिएगा, ठीक है, सॉरी सर नहीं बोलिएगा, भैया बोल सकते हैं। चलिए आपका अगला क्वेश्चन शुरू होता है, किस देश में बहुदलीय व्यवस्था नहीं है? तो आप बोलिएगा ब्रिटेन। नर्मदा बचाओ आंदोलन संबंधित है, तो आप बोलिएगा पर्यावरण। कहाँ बोलिएगा? पर्यावरण। किस सरकार में चुनाव नियमित रूप से होते हैं? तो लोकतंत्र, ऑप्शन ए, ठीक है। कहाँ? लोकतंत्र। भारत में किस तरह के लोकतंत्र व्यवस्था की गई है, बताइए आप लोग। तो पहला ऑप्शन प्रत्यक्ष, अप्रत्यक्ष, प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष, इनमें से कोई नहीं, तो आप बोलिएगा अप्रत्यक्ष, ऑप्शन बी। साख का क्या अर्थ है? साख का क्या अर्थ है, बताइए आप लोग। तो आप बोलेगा ए और बी दोनों, विश्वास करना, ऋण लौटाने की क्षमता। ऊर्जा के मुख्य स्रोत क्या है? ऊर्जा के मुख्य स्रोत क्या है? ऊर्जा के मुख्य स्रोत क्या है? तो आप बोलिएगा पेट्रोलियम, कोयला, विद्युत, और इनमें से सभी, ऑप्शन डी। कौन बीमारू राज्य नहीं है, बताइए आप लोग। तो कर्नाटक बीमारू राज्य नहीं है। अगला क्वेश्चन है, इनमें कौन विदेशी ब्रांड नहीं है? ये देखिए बहुत सारा हम क्वेश्चन करा चुके हैं, यदि आप लोग नहीं देखे हो सभी वीडियो तो आप लोग देखिएगा, ऐसा नहीं छोड़ दीजिएगा। आप लोग को नंबर लाना है और हमारा आप लोग को नंबर देना है, तो आप लोग ध्यान में रखिएगा। इनमें कौन सा भारत का सूखा क्षेत्र माना जा, सूखा क्षेत्र माना जाता है, बताइए आप। देखिए यहाँ पे माना जाता है, मान नहीं, यहाँ पे माना जाता है, ठीक है, माना जाता है, बताइए आप लोग। तो आप बोलिएगा इनमें सभी। चलिए अगला क्वेश्चन है, सूखा किस प्रकार की आपदा है? ये तो आप लोग बता सकते हैं। क्या मानवीय है, मानव सुखाता है? नहीं। सामान्य आपदा? नहीं। अप्राकृतिक, सॉरी ये प्राकृतिक आपदा, ऑप्शन ए। चलिए अगला क्वेश्चन है कि इस निम्न में कौन भूकंप का सर्वाधिक संवेदनशील नगर है? तो आप बोलिएगा कि क्या देहरादून, देहरादून। तो बताइए आप लोग इक्यावन क्वेश्चन में कितना सही किए हैं? तो आप लोग बोलिएगा कि पचास। यदि आप लोग पचास किए तब तो बहुत अच्छा है, और नहीं किए तो जितना भी वीडियो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का हो रहा है सभी आप लोग जरूर देखिएगा। और बताइए अभी तक आप लोग सब्सक्राइब चैनल को नहीं किए हैं, ये आप लोग कितना गलत किए हैं। तो आप लोग बोल रहे होंगे हाँ ये गलत किए, तो आप लोग जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए और हमारे पब्लिक मेंबर सॉरी हमारे परिवार में आकर जल्दी से ज्वाइन हो जाइए। चलिए हो गए ज्वाइन, बहुत अच्छा। आपका Career Action Center में आपका स्वागत है, आप न्यू मेंबर बन चुके हैं केरियर एक्शन का। तो चलिए हम लोग मिलते हैं अपने परिवार से नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।